दोस्तो टाइगर 3 को लेकर जॉन अबराहम का शानदार रेक्षन आया है। फिलहाल टाइगर ने पूरे बॉलिवुड को हिला कर रख दिया है और जबरदस्ट क्रेज देखने को मिर रहा है। वही दिगज एक्टर जॉन अबराहम सल्मान खान की जमकर तारीफ करते हुए कह कि ये सल्मान की सबसे बड़ी एक्शन फिल्म है। वही दोस्तों इस फिल्म से वायारेफ की अगली फिल्मों को काफी फायदा होगा। जिसमें टाइगर वर्सेज पठान वार दो और पठान दो जैसी बड़ी फिल्में मिलकर एक बड़ा युनिवर्स बना रही हैं। फि को लेकर काफी अपडेट सामने आई है जिसकी हम इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों टाइगर तीन यश्राज की स्पाई युनिवर्सी फिल्म का हिस्सा है और फिल्हाल पठान का इसके अंदर बहुत बड़ा फाइट सीन शूट हो चुका है। दोस्तों शाहरुख दोस्तों मीडिया रिपोर्ट्स में यह भी बात सामने आई है कि हॉलिवुड एक्शन कोर्डिनेटर रिस बांस भी टाइगर तीन का हिस्सा है। वह मार्वल की सुपहिट फिल्म एवेंजर्स एंड गेम पर काम में कर चुके हैं। बताया जा रहा है कि फिल्म में शाहरु प्रकेदार एक्शन एंटर्टेनर देना चाहते हैं क्योंकि हॉलिवुड के सर्वश्रिष्ट नाम अब इस फिल्म का हिस्सा है। मार्क सिजाक जो पहले क्रिस्टोफर नोलन के साथ काम कर चुके हैं वो भी इस फिल्म का हिस्सा है। इस फिल्म का स्केल काफी बड़ा होन जैसा कि आप सबको पता है कि टाइगर फ्रेंचाइस का तीसरा भाग टाइगर तीन मनीश शर्मा ने डायरेक्ट किया है। यह फिल्म इस डिवाली के आसपास हिंदी तमिल और तेलुगू में रिलीज होगी। वही दोस्तों इस एक्शन फिल्म में इमरान हाश्मी विलेन की भूमिका में हैं और कैटरीना भी इस फिल्म में अहम किरदार में नजर आने वाली हैं बाकी आप लोग कॉमेंट में जरूर बताना क्या टाइगर जवान का रिकॉर्ड तोर पाएगी।